दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों। दोस्तों, जो हमने वीडियो में प्रश्न पूछा था कि तुलसीदास जी की पत्नी का क्या नाम है, तो उसका उत्तर है रत्नावली। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है एक धनी सेठ और एक औरत का सांप को जन्म देना और पांच पुत्र। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक मोहिनी नाम की लड़की रहती थी। रंग गोरा, माथे पर लाल बिंदिया व हाथों में चांदी की चूड़ियां खनकाती मोहिनी सबको प्रिय थी। लोग उसका नृत्य देखकर दांतों तले उंगली दबा लेते। एक दिन उसके पिता के पास धनीराम आया। वह उसी गांव में रहता था। उसने मोहिनी के पिता से कहा, मैं आपकी लड़की से विवाह करना चाहता हूँ। धनीराम के पास धन दौलत की कमी ना थी। मोहिनी के पिता ने तुरंत हामी भर दी। मंगल धान कूटा जाने लगा। मोहिनी धनीराम की पत्नी बन गई। कुछ समय तो सुखपूर्वक बीता, किंतु धीरे धीरे धनीराम को व्यवसाय में घाटा होने लगा। देखते ही देखते धनीराम के घर में गरीबी छा गई। मोहिनी को भी रोजी रोटी की तलाश में घर से बाहर निकलना पड़ता था। इस बीच उसने पांच बेटों को जन्म दिया। एक दिन पेड़ के नीचे दबने से धनीराम की आंखें जाती रहीं। मोहिनी को पांचों बेटों से बहुत उम्मीद थी। वह दिन रात मेहनत मजदूरी करती, गांव वालों के धान कूटती ताकि सबका पेट भर सके। मोहिनी भगवान से प्रार्थना करती कि उसके बेटे योग्य बने, किंतु पांचों बेटे बहुत अधिक आलसी थे। उन्हें केवल अपना पेट भरना आता था। माता पिता के कष्टों से उनका कोई लेना देना नहीं था। मोहिनी ने मंदिर में ईश्वर से प्रार्थना की कि उसे एक मेहनती व समझदार पुत्र पैदा हो, परंतु उसने बालक की जगह एक सांप को जन्म दिया। जन्म लेते ही सांप जंगल में चला गया। मोहिनी अपनी फूटी किस्मत पर रोती रही। मोहिनी के पांचों बेटे उसे ताना देते, तुम माँ हो या नागिन, एक सांप को जन्म दिया। धनी राम के समझाने पर भी लड़कों के स्वभाव में कोई अंतर नहीं आया। कोई कोई दिन ऐसा भी आता जब घर में खाने को कुछ ना होता। पांचों बेटे तो मांग मूंग कर खा लेते। धनीराम और मोहिनी अपने छठे सांप बेटे को याद करके रोते। एक रात मोहिनी को सपने में वही सांप दिखाई दिया। उसने कहा, माँ, मेरी पूंछ सोने की है, मैं रोज घर आऊंगा, तुम मेरे पूंछ से एक इंच हिस्सा काट लिया करना। सोने को बेचकर घर का खर्च आराम से चलेगा। मोहिनी ने मुंह पर हाथ रखकर कहा, ना बेटा, अगर मैं तुम्हारी पूंछ काटूंगी तो तुम्हें पीड़ा होगी। नहीं माँ, मुझे कोई दर्द नहीं होगा। सांप ने आश्वासन दिया और लौट गया। वही सपना मोहिनी को सात रातों तक रहा। आठवें दिन सचमुच सांप आ पहुंचा।
मोहिनी ने कमरा भीतर से बंद कर लिया। डरते डरते उसने चाकू से पूंछ पर वार किया। सचमुच उसके हाथ में सोने का टुकड़ा आ गया। सांप की पूंछ पर कोई घाव भी नहीं हुआ। मां से दूध भरा कटोरा पीकर सांप लौट गया। मोहिनी ने वह सोना बेचा और घर का जरूरी सामान लाई। शाम को खाने में मीठा व लड्डू देखकर लड़के चौंके। मोहिनी ने झूठ बोल दिया कि उनके नाना ने पैसा दिया था। इसी तरह सांप आता रहा और मोहिनी घर चलाती रही। उसका झूठ ज्यादा दिन तक नहीं चल सका। बेटों ने जोर डाला तो मोहिनी को पैसे का राज बताना ही पड़ा। बड़ा लड़का दुत्कारते हुए बोला, मूर्ख माँ, यदि हमारे सांप भाई की पूंछ सोने की है तो ज्यादा सोना क्यों नहीं काटती? छोटा बोला, हाँ, इस तरह तो हम कभी अमीर नहीं होंगे। रोज थोड़े थोड़े सोने से तो घर का खर्च ही पूरा पड़ता है। मोहिनी और धनीराम चुपचाप बेटों की बातें सुनते रहे। बेटों ने मां पर दबाव डाला कि वह कम से कम तीन इंच सोना अवश्य काटे ताकि बचा हुआ सोना उनके काम आ सके। मोहिनी के मना करने पर उन्होंने उसकी जमकर पिटाई की। बेचारा अंधा धनीराम चिल्लाता ही रहा। रोते रोते मोहिनी ने मान लिया कि वह अगली बार ज्यादा सोना काटेगी। अगले दिन सांप बेटे ने दरवाजे पर हमेशा की तरह आवाज लगाई, माँ दरवाजा खोल, तेरा बेटा आया है। सदा की तरह माँ ने भी दरवाजा खोला और उसे अंदर कर लिया। सांप भीतर आया। मोहिनी ने उसे कटोरा दूध पिलाया। बेटों की मार से उसका अंग अंग दुख रहा था। उसने नजर दौड़ाई। पांचों बेटे दरारों से भीतर झांक झांक कर उसे जल्दी करने को कह रहे थे। मोहिनी ने चाकू लिया और पूंछ का तीन इंच लंबा टुकड़ा काट लिया। अचानक चाकू लगते ही पूंछ से खून की धार बह निकली। सांप बेटा तड़पने लगा और कुछ ही देर में दम तोड़ दिया। मोहिनी बेटे की मौत का गम मनाती रही और बेटों को अपने लालच का फल मिल गया। वह तीन इंच टुकड़ा भी तीन घंटे बाद मांस का टुकड़ा बन गया। और इसी तरह मां ने अपना बेटा खोया और लालचियों ने अपने लालच का फल भुगता। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचारों सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारे कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।